Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Machine Input का part-4, ठीक है। इसके पहले मैंने आप लोग को तीन पार्ट पढ़ा दिए हैं जिसमें हम लोग बेसिक से लेकर क्लियर करते जा रहे हैं, ठीक है। पहले हमने बेसिक सीखा था, फिर एक लेवल ऊपर गए थे, फिर एक लेवल ऊपर गए थे, ठीक है। एक एक करके हम एक एक पैटर्न को क्या करते जा रहे हैं, सीखते जा रहे हैं, ठीक है। जितने भी पैटर्न थे हमने क्या किया, उसे सॉल्व करना सीख रहे हैं, ठीक है। दो, दो तीन पैटर्न हमने सॉल्व कर लिया है, जैसे कि एक हमने असेंडिंग डिसेंडिंग सॉल्व किया है, ठीक है। एक हमने वोवेल कॉन्सोनेंट सॉल्व किया है, एक लेटर और नंबर वाले एक साथ सॉल्व किए हैं, ठीक है। ये सब हमने डिस्कस कर लिया। आज हम एक लेवल और ऊपर पढ़ेंगे, ठीक है, part-4 में। अगर आप लोगों ने ये तीनों वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसे जाकर देख लेना, ठीक है, ताकि आप लोग को आने वाली क्लास में बेटर समझ आए, ठीक है। तो बिना किसी देरी के चलते हम हमारे इनपुट की तरफ, ठीक है। इनपुट ये रहा, क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले इसमें मुझे नंबर्स भी दिख रहे हैं और वर्ड्स भी दिख रहे हैं, ठीक है। नंबर्स कौन कौन से दिख रहे हैं मुझे, नंबर दिख रहे हैं 84, 25, 32, 47 और 96, ठीक है। और लेटर कौन कौन से दिख रहे हैं, एक वर्ड्स में एक क्वीन लिखा हुआ है, ठीक है भाई, एक टुडे लिखा हुआ है, ठीक है भाई, क्या लिखा हुआ है, टुडे, है ना, क्वीन, टुडे और गिफ्ट और पुट और आई सी लिखे हुए हैं, ठीक है। पांच वर्ड्स हैं, पांच नंबर्स हैं, ठीक है भाई। अब क्या बोल रहा है, पहले स्टेप में इसने क्या किया, मुझे क्या दिख रहा है, सबसे पहले पे 84 को इसने हटा दिया है, ठीक है। क्या ले आया है, क्वीन ले आया। इनपुट में 84 क्वीन लिखा था, पर पहले स्टेप में पहले क्या लिखा हुआ है, क्वीन लिखा हुआ है, ठीक है। पहले स्टेप में इसने क्वीन लिख दिया, मतलब क्यू क्या आ गया, पहले नंबर पे आ गया, क्वीन क्या आ गया, पहले नंबर पे आ गया, ठीक है। क्वीन को इसने पहला स्टेप ले लिया, ठीक, इतना तो समझ आया, क्वीन पहले आ गया। अब क्या किया इसने, 84 टुडे 25 गिफ्ट 47, 32 कहाँ गायब हो गया, 32 गायब हो गया, लास्ट पे आ गया, ठीक है। आज आइस के बाद जब मैंने देखा पहले स्टेप में क्वीन पहले ले आया, उसके बाद बाकी सारे क्या होने चाहिए, एज इट इज़ लिखा देना चाहिए, भले वो लेटर हो या नंबर हो, ठीक है। मैंने क्वीन लिख दिया, उसके बाद मैंने क्या देखा, सब एज इट इज़ आना चाहिए, फिर 84 आना चाहिए, फिर टुडे, फिर 25, फिर गिफ्ट, फिर 32। तो इसने क्या किया, 32 को नहीं लिखा, मतलब 32 को इसने क्या किया, लास्ट में अरेंज कर दिया, ठीक है। आइस आना चाहिए था लास्ट में, इनपुट में क्या लिखा हुआ है, आइस लिखा है लास्ट में, पर पहले स्टेप में इसने लास्ट में आइस के बाद क्या लिख दिया है, 32, मतलब ये क्या आ गया, पहले नंबर पे आ गया। इतनी बातें समझ में आई। सबसे पहले क्वीन आ गया पहले स्टेप में, उसके बाद 32 आ गया, ठीक है। दूसरे स्टेप में इसने क्या किया है, क्वीन के बाद क्या लिख दिया है, क्वीन के पहले कुछ है क्या, नहीं, क्वीन के बाद क्या लिख दिया इसने, आइस लिख दिया, मतलब आइस आई क्या आ गया, दूसरे नंबर पे आ गया, ठीक है।
फिर क्या किया है, आइस, और फिर थर्टी टू के बाद कुछ लिखा है क्या दूसरे स्टेप में? बिल्कुल नहीं। थर्टी टू के पहले कुछ लिखा है क्या? बिल्कुल लिखा है। थर्ट ये लिखा है दूसरे स्टेप, पहले स्टेप में नाइन्टी सिक्स आइस थर्टी टू, ठीक है। आइस अगर चला गया मेरा दूसरे स्टेप में तो क्या बचा यहाँ पे? नाइन्टी सिक्स आना चाहिए था, तो नाइन्टी सिक्स नहीं आया। थर्टी टू के पहले क्या आ गया? एटी फोर आ गया। मतलब ये क्या है, अरेंजमेंट हो रहा है। कैसे अरेंज हो रहा है, मुझे क्या समझ में आया, मुझे क्या समझ में आया, ये इसने पहले इधर लिखा, ठीक, इधर बीच में सब लिखे हुए थे, लास्ट को इसने इधर लिख दिया। फिर क्या किया इसने, दूसरे नंबर को इधर लिख दिया और इस दूसरे नंबर को इधर लिख दिया, ठीक है। अभी तक यही चला। यहाँ पे आया क्वीन, यहाँ पे आया थर्टी टू, ठीक है, यहाँ पे आया आइस, यहाँ पे आया एटी फोर, ठीक है। यही तो किया ना इसने, मतलब कैसे चल रहा है, पहला दूसरा पहला दूसरा, ठीक है। अब यहाँ पे तीसरा आएगा, यहाँ पे तीसरा आएगा, यहाँ पे चौथा आएगा, यहाँ पे चौथा आएगा, ठीक है। ऐसे पैटर्न चल रहा है। पैटर्न समझ में आ गया, पहला पहला इधर अंदर होते जाएंगे, दूसरे तीसरे ऐसे, ठीक है। ये पैटर्न समझ में आ गया मुझे। दो, दो स्टेप देखने से मुझे समझ में आ गया कि ये इसने कैसे अरेंज किया, ठीक है, कैसे अरेंज किया ये तो समझ में आ गया। अब क्या क्या अरेंज किया, किस पैटर्न पे किया, ये हमें देखना होगा, ठीक है। ये क्यू, क्यू लिखा है पहले और ये आई लिखा दूसरे नंबर पे, ठीक है। और इसमें वन और ये एटी फोर, ठीक है। पहले स्टेप में थर्टी टू, दूसरे स्टेप में एटी फोर। फिर क्या लिखा है इसने तीसरे स्टेप में, क्वीन आइस गिफ्ट, गिफ्ट आ गया तीसरे नंबर पे, ठीक है भैया, गिफ्ट आ गया तीसरे नंबर पे। फिर और इधर क्या लिखा है, थर्टी टू एट्टी फोर के बाद नाइन्टी सिक्स, ठीक है, इतना आ गया। अभी क्या लिखा है इसने चौथे स्टेप में, क्वीन आइस टू डे के बाद पुट आया है, ठीक है, ये टू डे आ गया चौथे नंबर पे, पांचवे पे पुट, ठीक है। मतलब ये क्या है, कुछ ऑटो अरेंज मिल गया मुझे। जी के बाद टी आना था, टी के बाद पी आना था, ठीक है। ये क्या मिल गया मुझे, ऑटो अरेंज मिल गया। मैं अभी आप लोग को एक नॉर्मल बोल के दिखा रही हूँ, फिर हम इस, इसके क्या करेंगे, मैं इसको आप लोग को जमा के भी दिखाऊंगी जब मुझे इसका लॉजिक पता चल जाएगा, ठीक है। ये पता चल गया मुझे तीन चार पाँच ऐसे ऐसे आया ये, ठीक है। क्यू पहले आया, फिर दूसरे नंबर पे आई आ गया, तीसरे पे जी, चौथे पे टी, पाँचवें पे पी, ठीक है। और इसमें क्या क्या आया, पहले पे थर्टी टू, दूसरे पे एटी फोर, तीसरे पे नाइन्टी सिक्स, चौथे पे ट्वेंटी फाइव, पाँचवें पे फोर्टी सेवन, ठीक है। अब सबसे पहले अगर मैं नंबर को देखने लगूँ कि इसने क्या लॉजिक लगाया है, तो मैं क्या देख सकती हूँ, सबसे पहले थर्टी टू, ठीक है, उसके बाद क्या ले आया एटी फोर, ठीक है, इसके बाद क्या ले आया नाइन्टी सिक्स, ठीक है, उसके बाद क्या ले आया पच्चीस, उसके बाद फोर्टी सेवन, सैंतालीस, ठीक है, इतना इसने ले आया। अब मैं क्या देख सकती हूँ, सबसे छोटा कौन सा है इसमें पच्चीस, पर इसने क्या लिया बत्तीस लिया है, तो पच्चीस तो होगा नहीं, मतलब छोटा से बड़ा तो चल रहा नहीं है। अब बड़े से छोटा चलेगा क्या, बिल्कुल नहीं। सबसे पहले थर्टी टू ले लिया तो सबसे बड़ा तो नाइन्टी सिक्स है, ये नहीं चल रहा। अभी क्या दिमाग चलेगा, नंबर्स में या तो छोटे से बड़ा या तो बड़े से छोटा या फिर ऑड या फिर इवन, ठीक है।
नंबर में क्या चलेगा, ऑड या इवन, ठीक है। तो अब हम देखते हैं ऑड असेंडिंग डिसेंडिंग तो फॉलो नहीं किया छोटे बड़े। अब हम देखते हैं कि क्या ऑड इवन फॉलो कर रहा है। तो इसमें क्या है, मैं देख सकती हूँ इतने क्या है, इवन है मतलब सम संख्या है, ठीक है। और इतने क्या है, दो क्या है, विषम संख्या है, ऑड है, ठीक है। ये मैंने देखा, ये मुझे दिखा ऑड विषम संख्या, ये मुझे दिखा इवन सम संख्या। सबसे पहले इसने नंबर्स में इवन को लिया है, वो भी छोटे से बड़ा, ठीक है, इवन लिया है असेंडिंग ऑर्डर में। और उसके बाद इवन जब तीनों हो गए, thirty two, eighty four, ninety six, तीन दिख गए मुझे छोटे से बड़े। उसके बाद इसने क्या कर दिया, ऑड चालू कर दिया, ठीक है, ट्वेंटी फाइव और फोर्टी सेवन चालू कर दिया। इवन इवन के बाद ऑड, और वो भी किसमें, बढ़ते क्रम में। नंबर का लॉजिक समझ आ गया, इवन इवन के बाद ऑड, वो भी बढ़ते क्रम में, ठीक है, इतना लॉजिक समझ आ गया नंबर का। अब हम चलते हैं लेटर्स की तरफ, ठीक है, वर्ड्स की तरफ कि क्या क्या लिखे हुए हैं। सबसे पहले क्वीन, क्वीन लिखा है इसने। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनकी प्लेस वैल्यू लिख लेते हैं, ठीक है। और फिर क्या देखेंगे हम इसमें, बड़े से छोटा, छोटे से बड़ा, और क्या देखते हैं हम, वोवेल देखेंगे, कॉन्सोनेंट देखेंगे, ठीक है। और कुछ नया मिलता है तो हम उसे चेक करेंगे। सबसे पहले मैंने देखा क्यू का होता है सेवनटीन, टी का होता है, एक मिनट इसे हम लाइन से लिख लेते हैं, ठीक है। पहला आया क्वी क्यू, उसके बाद आया आई, उसके बाद आया जी, उसके बाद आया टी, उसके बाद आया पी, मतलब ये सेवनटीन, ये नाइन, ठीक है, ये सेवन, ये ट्वेंटी, ये सिक्सटीन। अब सेवनटीन पहले आ गया, मतलब सबसे छोटा सेवनटीन है क्या? बिल्कुल नहीं। सबसे बड़ा सेवनटीन है क्या? बिल्कुल नहीं। सबसे छोटा तो सेवन है, सबसे बड़ा क्या है? ट्वेंटी है। तो ये छोटे से बड़ा, बड़े से छोटा पैटर्न चलेगा क्या? नहीं। अब वॉवेल कॉन्सोनेंट का देखूं अगर मैं, वॉवेल तो सिर्फ आई दिख रहा है और consonant Q G T P, पर इनके बीच में तो आई आ गया, तो वॉवेल कॉन्सोनेंट का फॉलो करेगा क्या? नहीं। अब क्या हो सकता है यार, देखो सेवनटीन हो गया, नाइन हो गया, सेवन हो गया, ट्वेंटी हो गया, सिक्सटीन हो गया। मैं क्या देख सकती हूँ, मुझे यहाँ पे क्या क्या दिख रहे हैं, seventeen, nine, seven, twenty, sixteen. अब मुझे ये तीनों और दिख रहा है, ये दोनों क्या दिख रहा है, इवन दिख रहा है। ये दोनों क्या है, ये तीनों क्या है, विषम संख्या है, ये दोनों क्या है, सम संख्या है, ठीक है। मतलब क्या किया है इसने, लेटर जो थे हमारे उसमें सबसे पहले इसने ऑड लिखा, उसके बाद इवन लिखा, ठीक है। लेटर में क्या किया, ऑड लिखा, इवन लिखा, विषम के बाद सम लिखा, वो भी घटते क्रम में, वो भी डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। सत्रह, फिर नौ, फिर सात। सबसे पहले इसने बड़ी संख्या को लिखा, मतलब घटते क्रम में। इसमें भी सबसे पहले बड़ी संख्या आई, मतलब घटते क्रम में, ठीक है। और क्या किया इसने, नौ आया, सात आया, ठीक। उसके बाद क्या आया, बीस और सोलह, मतलब पहले विषम आ गया, उसके बाद सम आ गया, ठीक है। पहले ऑड आ गया, फिर इवन आ गया।
अब मुझे नंबर भी पता चल गया, लेटर भी पता चल गया। लेटर में इसने क्या किया है, सबसे पहले इसने लिखा है ऑड को, इसके बाद इवन को, ठीक है, विषम को और फिर सम को, और वो भी घटते क्रम में, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। नंबर में क्या किया है इसने, सबसे पहले लिखा इसने इवन नंबर थर्टी टू वाला, उसके बाद ऑड नंबर लिखा, वो भी बढ़ते क्रम में। ये क्या था, इसका एक लॉजिक था, ठीक है, ये मुझे लॉजिक पता चल गया। सबसे पहले इसने क्या किया, ऑड लिखा लेटर में, फिर इवन लिखा, वो भी घटते क्रम में, नंबर पे इवन लिखा, ऑड लिखा बढ़ते क्रम में, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब इसमें क्या किया है, पहला स्टेप हम कैसे बनाएंगे, सबसे पहले इनपुट एटी फोर क्वीन लिखा था, तो हम क्या करेंगे, लेटर को लिख लिया हमने Q T G P I, ठीक, इसमें सेवनटीन, ट्वेंटी सेवन और ये सिक्सटीन और ये नाइन। पहले स्टेप में क्या करेंगे हम, लेटर में ऑड आएगा, ऑड है ये, ये और ये, वो भी घटते क्रम में, मतलब सबसे बड़ा तो यहाँ पे आ गया क्वीन, ठीक है, क्वीन का, और क्यू आ गया यहाँ पे, और फिर क्या आया, नंबर्स कौन कौन से हमारे, eighty four, twenty five, forty seven, ninety six और थर्टी टू, ठीक है, ये है। अभी क्या किया इसने, अब क्या किया इसने नंबर्स में, सबसे पहले इसमें क्यू आ गया और नंबर में क्या आ जाएगा, इवन आएगा, मतलब थर्टी टू और नाइन्टी सिक्स और एटी फोर, वो भी बढ़ते क्रम में, मतलब सबसे पहले क्या आ जाएगा थर्टी टू। इसने लास्ट पे ऐसे लिख लिया, बाकी सब क्या आ गए, बीच पे आ गए, ठीक है। अब क्यू के बाद इसने क्या लिखा है, क्यू के बाद क्या आएगा, सत्रह के बाद सात आएगा कि नौ आएगा, तो नौ आएगा, मतलब आई आ गया, ठीक। इसके बाद थर्टी टू के पहले क्या आ जाएगा, thirty two, ninety six, eighty four में बढ़ते क्रम में है तो एटी फोर आ गया, बाकी सब एज इट इज़ आ गया। तीसरे स्टेप में क्या किया, क्यू आया, आई आया, उसके बाद क्या आ जाएगा, क्यू आई के बाद क्या आ गया, जी आ जाएगा। क्यों जी आएगा, सात हमें और लेना है, ठीक है। और इसके बाद नाइन्टी सिक्स आ गया, इधर नाइन्टी सिक्स, एटी फोर और थर्टी टू, बाकी सब बीच के ऐसे ही आ गए, ठीक है। तो अब पता चल गया मुझे। अब मैं क्या करती हूँ, इसी क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसी पैटर्न पे हम क्या करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। ये आप लोगों के सामने क्वेश्चन, ठीक है। क्या लेटर था हमारा और क्या था हमारा, नंबर था, ठीक है। लेटर हमने कैसे लिखा था, सबसे पहले क्यू आया था, उसके बाद आई आया था, सत्रह के बाद नौ आया था, मतलब ऑड आया था। उसके बाद क्या था हमारा, ऑड के बाद ही हमने इवन लिखा था, सत्रह के बाद नौ मतलब घटते क्रम डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। और सत्रह के बाद नौ मतलब घटते क्रम, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। नंबर में हमने क्या लिया था, thirty two, eighty four, ninety six ऐसे लिया था, मतलब इवन लिया था। उसके बाद ऑड लिया था, वो भी किस में था, बढ़ते क्रम में, थर्टी टू के बाद एटी फोर आया था, तो ठीक है, इतना हमने लिख लिया। अभी क्या करते हैं, हम करते हैं अब अपना इनपुट को लिखते हैं, ठीक है। इनपुट लिख लेते हैं, फिफ्टी थ्री आ गया, उसके बाद कट का सी आ गया, फोर्टी सिक्स आ गया, ठीक है। उसके बाद सेवेंटी वन आ गया, रॉक का आर आ गया, सिक्सटी सेवन आ गया, फिर लव का एल, जैक का जे, ट्वेंटी टू और ये सैम का एस, ठीक है। मैंने ये लिख लिया इनपुट। अब मैं क्या करूँगी, सबसे पहला स्टेप जब मैं बनाऊँगी तो मुझे लेटर लेना है। इसकी प्लेस वैल्यू होती है तीन, इसकी अट्ठारह, इसकी बारह, इसकी दस, इसकी उन्नीस, ठीक है। ये क्या किया मैंने, लिख लिया। अब मुझे क्या लेना है, ऑड लेना है। ऑड यहाँ पे एक तो तीन दिख रहा है और एक उन्नीस दिख रहा है मुझे, ठीक है। लेटर में तो घटते क्रम में लेना है तो सबसे बड़ा वाला पहले आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा पहले, सैम, सैम का एस ले लिया मैंने, ठीक है। ये हो गया मेरा। और क्या लेना है, नंबर पे क्या लेना है मुझे, नंबर लास्ट में लेना था, नंबर पे क्या लेना है मुझे, इवन। इवन नंबर कौन कौन सा है, एक तो फोर्टी सिक्स देख सकती हूँ मैं, ठीक, और एक कौन सा देख सकती हूँ, ट्वेंटी टू, दो नंबर दिख रहे हैं, वो भी बढ़ते पे लेना है तो ट्वेंटी टू आ जाएगा मेरा, ठीक है। ये दो क्या हो गए, लिखा गए हमारे। और बाकी सबको हम क्या करेंगे, एज इट इज़ लिख लेंगे, ठीक है। मैं ये बाकी सबको लिख लेती हूँ, ठीक, ये लिखा गया। अब दूसरा स्टेप जब मैं बनाऊंगी, एस ऐसे ही रहेगा, ट्वेंटी टू ऐसे ही रहेगा, ठीक है। एस के बाद इवन नंबर कौन सा बचा मेरा, तीन अट्ठारह बारह दस में से तीन बचे, सी, सी आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और क्या रहेगा, ट्वेंटी टू के बाद इवन नंबर कौन सा है, forty six seventy one sixty seven fifty three में से फोर्टी सिक्स आ गया, ठीक है। और बाकी नंबर क्या आ जाएंगे, एज इट इज सी भी लिखा गया और फोर्टी सिक्स भी लिखा गया, ठीक है। बचे क्या, fifty three seventy one R sixty seven L और जे, ठीक है। ये क्या हुआ मेरा, बच गया इधर थोड़ा सा, हम्म, अब ठीक है, है ना। अब क्या करते हैं, तीसरे पे चलते हैं। तीसरा स्टेप कैसे करेंगे हम, एस और सी लिखा जाएगा, फोर्टी सिक्स और ट्वेंटी टू लिखा जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब ऑड दिख रहा है क्या, उन्नीस और तीन के बाद कोई सा ऑड है क्या, बिल्कुल नहीं। अट्ठारह बारह दस है, आर एल और जे हैं, तीनों ही क्या है, इवन है। तो इवन क्या करेंगे, अब घटते क्रम में ले लेंगे हम। ऑड नहीं बचा, इवन बचा है, इवन घटते क्रम में लेना है। क्या लेना है, सबसे पहले सबसे बड़ा वाला, तो आर एल जे अट्ठारह बारह दस में सबसे बड़ा क्या है, अट्ठारह, मतलब क्या है, आर, ठीक है, आर लिख लिया मैंने, ये भी लिखा गया मेरा। अब क्या बचा, नंबर भी क्या बचा, बाईस और छियालीस के बाद कोई सा ऐसा इवन नंबर है क्या, तिरपन इकहत्तर सड़सठ, fifty three seventy one sixty seven में से कोई इवन नंबर है, नहीं। अब क्या ले लूँगी मैं, ऑड नंबर ले लूँगी, वो भी बढ़ते क्रम में। इन तीनों में से क्या आ जाएगा, बढ़ते क्रम में लेना है तो मुझे सबसे छोटा कौन सा है, फिफ्टी थ्री, ठीक है, fifty three forty six twenty two, इधर एस सी आर ये लिख लिया। अब बचा क्या मेरा, फिफ्टी थ्री भी लिख लिया मैंने, बचा क्या, seventy one sixty seven L और जे, ठीक है, ये क्या हो गया मेरा, बच गया। अब चौथा स्टेप जब मैं बनाऊंगी, एस सी आर ऐसे ही रहेगा, fifty three, forty six, twenty two ऐसे ही रहेगा, ठीक है। ये लिख लिया हमने। अब क्या करेंगे हम, एस सी आर, आर के बाद क्या आ जाएगा, आर के बाद कौन सा आएगा, अट्ठारह हो गया, बारह और दस में से क्या आ जाएगा, घटते क्रम में है तो बारह आ जाएगा, पहले एल आ जाएगा, ठीक है भैया, एल लिख लिए हम। अब क्या बचा हमारा, एल के बाद इधर क्या लिखेंगे हम, इकहत्तर और सड़सठ में से क्या लिखेंगे, छोटे से बड़ा जाना है तो क्या आ जाएगा, सिक्सटी सेवन पहले आ जाएगा, सिक्सटी सेवन भी लिख लिया मैंने, बचा क्या सेवेंटी वन और जे। अब जमाने की ज़रूरत है कि बिल्कुल ज़रूरत है, एल के बाद सेवेंटी वन के बाद जे थोड़ी ना आएगा, एल के बाद जे आना चाहिए, तो इसमें क्या होगा, हमारा पांचवा स्टेप भी क्या होगा, बनेगा, ठीक है। पांचवा स्टेप भी हम क्या करेंगे, बनाएंगे। पांचवा स्टेप जब हम लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, S C R L J और इधर seventy one, sixty seven, fifty three, forty six, twenty two, ठीक है। ये हमारा इनपुट था, इनपुट से हमने क्या किया, क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, ठीक है। जैसे जैसा पहले स्टेप में बताया गया था हमने क्या किया, वैसे वैसे सारे स्टेप बना लिए, ठीक है। ये हमारा मिल गया हमें सारे स्टेप इनपुट के। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहला क्वेश्चन बोल रहा है there are how many words, यहाँ पे ऐसे कितने वर्ड्स हैं और नंबर्स हैं, शब्द हैं और संख्याएं हैं, between second element from the left, बाएं से दूसरे एलिमेंट और third element from the right, दाएं से तीसरे एलिमेंट इन फोर्थ स्टेप, ठीक है। इसका बोलने का मतलब ये है कि चौथा स्टेप जो है हमारा, चौथा स्टेप जो है हमारा उसमें क्या है, तीसरे राइट साइड से तीसरा लेटर और चौथे स्टेप में क्या है, राइट साइड से तीसरा लेटर और तीसरा एलिमेंट और लेफ्ट साइड से दूसरे एलिमेंट के बीच डिफरेंस कितने वर्ड्स हैं और नंबर्स हैं, ठीक है। चौथा स्टेप ये रहा मेरा, इसमें क्या बोल रहा है, राइट साइड से तीसरा मतलब एक दो तीन, फिफ्टी थ्री, ठीक है, फिफ्टी थ्री और लेफ्ट साइड से दूसरा मतलब सी, क्या था ये, कट, ठीक है। कट और फिफ्टी थ्री के बीच कितने वर्ड्स हैं और नंबर्स हैं, तो हम क्या करेंगे, वर्ड्स और नंबर्स को काउंट कर लेते हैं कि सी और फिफ्टी थ्री में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। वर्ड्स और नंबर मिला के हमारे टोटल कितने हैं, पाँच, ठीक है। सी और फिफ्टी थ्री के बीच में वर्ड्स और नंबर मिला के टोटल कितने एलिमेंट हैं, पाँच। तो पहले का आंसर क्या आ जाएगा, पाँच, ठीक है। इतनी बातें आ गई समझ में। अब दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, दूसरा क्वेश्चन बोल रहा है what is the difference between, अब डिफरेंस पूछा है किसी किसके बीच में अंतर पूछा है, चौथे एलिमेंट में राइट साइड से चौथे एलिमेंट राइट साइड से, ठीक है भैया, राइट साइड से चौथा एलिमेंट का बीच डिफरेंस पूछा है, किसमें किसमें, राइट साइड से चौथा और सेकंड एलिमेंट लेफ्ट साइड से, लेफ्ट साइड से सेकंड एलिमेंट किस वाले स्टेप में पूछा है, पहले स्टेप में, पहले स्टेप में पूछा है राइट साइड से चौथा कौन सा हो जाएगा, एक दो तीन और ये चार, सिक्सटी सेवन और लेफ़्ट साइड से दूसरा मतलब एक दो फिफ्टी थ्री, इन दोनों का डिफरेंस पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा, सात में से तीन गया तो चार, छः में से पाँच गया तो एक, आंसर क्या आ जाएगा फोर्टीन। ठीक है, दूसरे का आंसर क्या आ गया फोर्टीन। सड़सठ में से तिरपन जाएगा तो कितना बचेगा फोर्टीन। ठीक है, ये सिक्सटी सेवन, ये फिफ्टी थ्री, सात में से तीन गया चार, छः में से पाँच गया एक। ठीक है, दूसरे का आंसर क्या आ गया फोर्टीन। अब तीसरे का आंसर कैसे निकालेंगे हम, क्या बोल रहा है, there are how many words between rock and fifty three in step five. Step five कहाँ है, ये रहा स्टेप फाइव। इसमें क्या पूछा है, how many words between rock, ये रहा हमारा रॉक और फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री। ठीक है, हाउ मैनी वर्ड्स पूछा है तो अब एक दो तीन चार, आंसर चार होगा। ऐसा नहीं करेंगे, ऐसा करेंगे तो गलत हो जाएगा। क्वेश्चन को हमें ध्यान से पढ़ लेना है। एग्जाम में बहुत ही सिली मिस्टेक हम कर जाते हैं। ठीक है, हमें क्या बोला है, पहले वाले क्वेश्चन में वर्ड्स और नंबर पूछा था, दूसरे वाले में क्या पूछा, ओनली वर्ड्स पूछा। ठीक है, there are how many words पूछा, तो हम नंबर काउंट करेंगे क्या, बिल्कुल नहीं, ये काउंट नहीं होगा, ये काउंट नहीं होगा, काउंट क्या होगा, एल और जे। ठीक है, दोनों के बीच में कितने वर्ड्स हैं, दो। ठीक है, तो इसका आंसर कितना आएगा, दो। ठीक है, तो आज का क्वेश्चन ये रहा, इनपुट ये रहा और इसके स्टेप्स ये रहे। ठीक है, हमने क्या सीख लिया, हमने सीख लिया एक असेंडिंग डिसेंडिंग। ठीक है, एक क्या सीखा हमने, वोवेल कॉन्सोनेंट, नंबर्स और लेटर्स। ठीक है, आज हमने सीख लिया ऑर्डर इवन। ठीक है, इतने कॉन्सेप्ट हम डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, आज की क्लास आप लोग के सामने ये रही। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को मैंने जो समझाया वो समझ आया होगा। ठीक है, अगर पसंद आ रहा है, वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, वीडियो को एंड अप करते हैं हम यहाँ पे। कल फिर मुलाकात होगी एक नए क्वेश्चन के साथ, एक नए पैटर्न के साथ। ठीक है, तो चलिए वीडियो को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.